उत्रखंड के हरीद्वार में कुम्भ मेला में शामिर हुए निरंजरनी अखाडा के सचीव रवेंद्रपूरी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं बतादे कि उत्रखंड के हरीद्वार में कोविड-19 से कर्मण के बढ़ते प्रसार के चलते पंच्वायती अखाड़ा श्री निरंजरनी ने 17 अपरेल को कुम्भ मेला समापन के घोशना की है इसका एलान भी निरंजरनी अखाड़ा के सचीव रवेंद्रपूरी ने खुद किया था इसके बाद वो करोना पॉजिटिव पाए गए रवेंद्रपूरी ने वीरवार को कहा था कि कुरोना वाइरस का प्रसार तेज हो गया है और साथ हुसेंत एवं श्रधालू इसकी चपेट में आने लगे हैं उन्होंने कहा कि निरंजनी अखाड़े के सादूसंतों की छामनिया स्तारा अप्रैल को खाली कर दी जाएंगी इस दौरान कुम्हमेले के आईजी संजे गुंजियाल ने कहा कि अखाड़ा ने जो भी फैसला लिया है उसके लिए वह सतर्ग है उन्होंने कहा कि प्रिशासन के स्तर पर सभी नियुमा का पालन किया जा रहा है बविश्य में जिस परिश्यों में अगर कोई चेंजे जाता है तो वो चेंजे अभी फिलाल सासर स्तर पे अभी कोई निर्देश नहीं आया है एक और कुम्भ समापन की घोष्ण से बैरागी संत नराज हो गए हैं तो वहीं दूसरी ओर जगतगुरु शंक्राचारी के शिष्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानन्त ने घोष्णा कर दी है कि कुम्भ अपनी तैय अवधी तक चलेगा उन्हेंने कहा कि कुम्भ किसी संसाय खाड़ा का नहीं है कुरोना नेमो का पालन करते हुए शंक्राचारी छामनी लगे रहेगी निर्मोही निर्वानी और दिगंबर खाड़े निरंजनी और आनंद खाड़े की संतों से माफी की मांग की है कहा कि मेरा समापन का अधिकार केवल मुख्यमंत्री और मिला प्रशासन को है घोशना करने वाले संत माफी नहीं मांगते तो है अखाड़ा परिश्यद के साथ नहीं रह सकते कहा कि उनका मेरा जारी रहेगा और 27 अप्रेल को सभी बेरागी संत शाहिस्नायन करेंगे